Five second, two second, ready. महोदय, गांधी जी ने स्वतंत्र भारत के गांवों के पुनर्निर्माण की कल्पना कर नई समाज रचना का जो सपना संजोया, उसको उन्होंने पंचायत राज या ग्राम स्वराज्य नाम दिया है। ग्राम स्वराज्य यानी गांव में गांव का राज्य। गांधी जी ने लिखा है, स्वतंत्रता का अर्थ हिंदुस्तान के आम लोगों की स्वतंत्रता होना चाहिए, केवल उन पर शासन करने वालों की स्वतंत्रता नहीं। शासन करने वाले राज्य जिन्हें अपने पांव तले रौंद रहे हैं, स्वतंत्र हिंदुस्तान में उन्हें लोगों की कृपा पर ही रहना होगा। इन शासन करने वालों को लोगों का सेवक बनाना होगा और उनकी इच्छा के अनुसार काम करना होगा। गांधी जी के कथनानुसार स्वतंत्रता नीचे से शुरू होनी चाहिए। उनकी कल्पना थी कि हर एक गांव में पंचायत राज यानी ग्राम स्वराज्य होगा। पंचायत हमारा बड़ा पुराना और सुंदर शब्द है, उसके साथ परंपरा की मिठास जुड़ी है। उसका शाब्दिक अर्थ है गांव के लोगों द्वारा चुने हुए पांच लोगों की पंचायत। उसके पास पूरी सत्ता और शक्ति होगी, जिसका अर्थ यह है कि हर एक गांव को अपने पांव पर खड़ा होना होगा और अपनी आवश्यकताएं स्वयं पूरी कर लेनी होंगी, ताकि वह अपना सारा कारोबार स्वयं ही चला सकें। यहाँ तक कि वह सारी दुनिया के विरुद्ध अपनी सुरक्षा स्वयं कर सकें। ऐसे समाज की रचना स्वभावतः सत्य और अहिंसा के आधार पर ही हो सकती है। जब तक ईश्वर पर जीता जागता विश्वास न हो, तब तक सत्य और अहिंसा पर चलना असंभव है। ऐसा समाज अनगिनत गांवों का बना होगा। उसका निर्णय एक के ऊपर एक के ढंग का नहीं, बल्कि पानी की लहरों की तरह एक के बाद एक के रूप में होगा और व्यक्ति उसका मध्य बिंदु होगा।
यह व्यक्ति हमेशा अपने गाँव के लिए मर मिटने को तैयार रहेगा। ऐसा होने पर परस्पर सहयोग और सहायता करने की भावना उभरेगी और हम एक आदर्श मानव बनने की ओर अग्रसर होंगे। ग्राम स्वराज्य में सबसे पहला और सबसे अंतिम दोनों बराबर की जगह होंगी। हम सब एक ही आलीशान पेड़ के पत्ते हैं। इस पेड़ की जड़ हिलाई नहीं जा सकती, क्योंकि वह पाताल तक पहुँची हुई है। शक्तिशाली से शक्तिशाली आंधी भी उसे हिला नहीं सकती। वे आगे कहते हैं कि जब ग्राम स्वराज्य बनेगा तब लोकमत सब कुछ करवा लेगा। जमींदारी, पूंजी अथवा राजसत्ता की शक्ति तब तक ही बनी रह सकती है जब तक आम लोगों में अपनी शक्ति की समझ पैदा नहीं होती। आम आदमी की शक्ति बहुत बड़ी चीज़ होती है। वह जो चाहे कर सकती है या करवा सकती है। परंतु आज लोग अपनी इस शक्ति को भूल गए हैं। लोग ना चाहें तो राजा, पूंजीपति या जमींदार क्या कर सकता है। ग्राम स्वराज्य में गाँव के लोगों की बात ही चलने वाली है। यदि ग्रामजन अपने काम नियम से कर लेते हैं और उनका कारोबार यदि अहिंसक ढंग से चलेगा तो कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। महोदय, गाँव के लोगों में सहयोग और प्रेम भाव हो तो सरकारी सहायता के बिना स्वयं ग्रामीण भी अपने बल पर गाँव में बहुत कुछ कर सकते हैं। अगर सरकारी सहायता भी मिल जाए तब तो ग्रामों की पुनर्रचना इस प्रकार हो सकती है जिसकी कोई सीमा ही नहीं। यदि गाँव के लोगों को उचित सलाह और मार्गदर्शन मिलता रहे तो गाँव की आमदनी लगभग दुगनी हो सकती है। व्यापारी दृष्टि से काम में आने लायक साधन सामग्री हर गाँव में भले ही ना हो, परंतु स्थानीय उपयोग और लाभ के लिए लगभग हर गाँव में ऐसी साधन सामग्री उपलब्ध है। परंतु सबसे बड़ा दुर्भाग्य तो यह है कि अपनी दशा सुधारने के लिए गाँव के लोग ही कुछ नहीं करना चाहते हैं। गांधी जी ने ग्राम स्वराज्य की सुंदर कल्पना इस प्रकार की है। ग्राम स्वराज्य की मेरी कल्पना यह है कि वह एक ऐसा पूर्ण प्रजातंत्र होगा जो अपनी विशेष आवश्यकताओं के लिए अपने पड़ोसियों पर भी निर्भर नहीं करेगा। वह परस्पर सहयोग से काम लेगा। जिस तरह प्रत्येक गाँव का पहला काम यह होगा कि वह अपनी आवश्यकता का सारा अनाज और कपड़ों के लिए पूरा कपास स्वयं पैदा कर ले। उसके पास इतनी अतिरिक्त ज़मीन होनी चाहिए जिसमें ढोर चर सकें और गाँव के बड़ों व बच्चों के मनोरंजन के साधन और खेल कूद के मैदान वगैरह की व्यवस्था हो सके। इसके बाद भी ज़मीन बची तो उसमें वह एक सी उपयोगी फ़सलें बोएगा जिन्हें बेचकर वह आर्थिक लाभ उठा सके। इस प्रकार वह गांजा, तंबाकू, अफीम वगैरह की खेती से बच सकेगा। हर एक गाँव में गाँव की अपनी एक नाटकशाला, पाठशाला और सभा भवन रहेगा। पानी के लिए उसकी अपनी व्यवस्था होगी जिससे गाँव के सभी लोगों को शुद्ध पानी मिल सकेगा। कुओं और तालाबों पर गाँव का पूरा नियंत्रण होगा। बुनियादी शिक्षा की अंतिम कक्षा तक सबके लिए आवश्यक होगी। जहाँ तक हो सकेगा।
गांव के सारे काम सहयोग के आधार पर किए जाएंगे। जात पात और ऊंच नीच जैसे भेद जो हमारे समाज में पाए जाते हैं, वैसे इस ग्राम समाज में बिल्कुल नहीं रहेंगे।